सभी का स्वागत है सभी को नमस्ते अंगुपाल बाभु भीया नमस्ते तो सभी का स्वागत है इस दुबह के स्ट्र में मौलूम चैशन में जिसमें हम लोग एक्सरसाइज बन कर रहे हैं स्वयम से स्वयम को देखना और इस देखने में कुछ बातों को हम लोग ध्यान लख रहे हैं इश को वार्वर्य हम alternatives आने की कोशिश कर रहे हैं कि जब अपने को औप्जर्व कर रहे हैं तो हम को reaction नहीं देना है रिप अबजर करने नस आप का मतलब यह कि चीजे जैसी हो रहे हैं उसको वैसे होने देना होते हुए देखने इसके साथ हम लोग जितना भी सूच मुखर अपनी कल्पमा सिल्टा में देख सकते हैं सूच मुने का मतलब कि पहले हो सकते हमको आशा दिखराओ विचार दिखने लगे पिर भाव दिखने लगे जितना भी सूच मूंकर हम देख सकते हैं उसको देखने का भ्यास करें बिना रिक्षंद दीन और फिर उसको मुल्यंकन करें यह जो भाव चला है मुझे सहस मिल्यकार ने इसकी निरंतरता चाहता हूं कि ने चाहता हूं मैं सहज हूं कि आस है जो तो इस्टेप टू-3 में हम लोग मुल्यांकन कर रहे हैं इसका निर्णाय कौन ले रहा है बहार की परिस्तितियां से हो रहा है किसी व्यक्ति की भासा या विवार से हो रहा है या मैं स्वह्म तै करना हूँ कि इस तरह से देखेंगे तो 從 फब्रैं के गया ले रहा है कि यह बात किरती हो जाएं तो हमको काम कहा करनाइं यह द्रॉत होचतीय है अगर हमारे में होना है तो फिल हमको प्रिमारी जैंड के आवसक्ता है यह हमारे एकर नीड साथियर आवसक्ता बन जाती है अगर इतनी आवशक्ता बन जाती है फिर हम लोग step 5 पर बात कर रहे हैं कि किस आधार पर मैं अपने भाव और विचार का निर्ड़ा ले रहा हूं क्योंकि देखेंगे तो हम सब त्रप्ति पूर्वक्षी जीना चाहते हैं लेकिन यह जो अनित्था भाव आ जाते हैं फिर यह क्यों आ जाते हैं यह एक्स्प्रोड करने के एक बात है इसलिए इस बात को समझने कोशिश्ट कर रहे हैं कि जब निर्ड़ा मैं ही ले रहा हूं और मैं त्रप्ति पूर्वक्षी जीना भी चाहता हूं तो यह विरोद का भाव देश का भाव अनिता भाव क्यों आ जाता है को तो देखेंगे तो चाहाना में इसु नहीं लगेगा अगर अपने को ठीक से देखेंगे वह हमको देखता है कि चाहाना में इसु नहीं है चाहाना तो केलियर है लेकिन इसु जो है कही न कही हमारे जब निर्ड़ा लेते हैं तो उसकी मान रिदा हूं नहीं तो हम लोग यह बात कर रहे हैं कि जब सुखी होना है यह तैय है चाहना के रूप में तो बिल्कुल तैय है है तो फिर जब निर्लाय लेने जाते हैं तो अन्यत्था निर्लाय क्यों हो जा रहे हैं यह कि एक्स्प्रोर करने के लिए इसी को लोग एक्स्प्रोर करके देख रहे हैं कि इसका मतलब यह हुआ कि चाहना के तो ठीक है लेकिन जब निड़ने जा रहे हैं तो निड़ने के लेबल पर दो पॉसिबिल्टी हो सकती है या तो मैं समझ के अधार पर निड़ने ले रहा हूं या मानिता के अधार पर जब भाव विचार का निड़ने ले रहे हैं यह हो सकता है सही नहीं भी हो सकता है आप यानी कि में चाहना के रूप में निंतर सुखी होने चाहते हैं यह की लेकिन जब करने जा रहे हैं को उस्क्राइख निड़ा लेने चाहरे हैं तो किसी किसी सब्han setzt है इसलिए हमारे निड़ने में हम किसर भाव के साथ चलेंगे इसमें भी देर फिए कि अगर समझ्व सेन ध्रयू हो रहा को समझना और मेरा बाकी क ह्, के साथ क्या संबंद है इस बात को समझ्झना है कि अगर इस सम mesh से तो उसमें पर जो मैं चाहना है वे styl अधिक और जो इनों गल्राइन फोन हो जातें इसमें लेकिन अगर हम चाहना के रूप में तो ठीक बना हुआ है लेकिन जब लेने जा रहे हैं तो अन्यथा हो जा रहे हैं जैसा हम लोग कई बार शेरिंग करते हैं यह अन्यथा हो जाने के पीछे का अधार यह हो सकता है कि जब लेते हैं तो हम कुछ मान के निड़ने लेते हैं तो अस्तित के बारे में कुछ मान लिया है अपने बारे में कुछ मान लिया है हमारा दूसरी काईयों के क्या साथ कि इसके बारे में कुछ मान लिया है वो मानने क कि अधार पर निड़ने लेते हैं तो अगर वो मानना सही है तो हमारा निड़ने सही भाव के लिए होता है और हमारी चाहना जो है वह पहले सही भाव विचार किया तो हमारा अगर माननी में कुछ गलबल हो गया है तो हम चाहते तो सही है सही सुप की निड़नता के साथ चाहत तो गलत माननता से हो गया है, अब ये गया पो जाता है, तो गलत माननता का मतलब जैसे चीज़े हैं, वैसा नहीं देखकर, हमने कुछ अन्नेथा मान लिया है यहन्र की जो हमान लिए कि इस अनिका से में नेडनें लेता हूं उससे मेरा भावविचार बनता था और अगर भावविचार और उसका मुझे दुख होता है और जो मैं चाहता हूं निरंति रप्ति पूर्वग जीना वह बाधित हो जाता है तो इस तरह से देखेंगे तो यह एक आवशक्ता के रूप में बन जाता है कि अब मैं जिस आधार पर निर्णा ले रहा हूं उसको ठीक-ठीक समझना भी जरूगी है अगर उसको ठीक ठीक नहीं समझ पा रहे हैं तो चाहना के रूप में genra product छलै जाता है तिर वह चाहना पूरी नहीं हो पाती है और अपने से पूरी नहीं हो पाएगी तो हम आशा के रूप में बाहर रहेंगे तो हमारे में जो गैप सभी समझ कि अभाउ में अब उसका जो छोग होगा कि और उसको फिर हम बाहर से पूरा करने कोशिश करते हैं और बाहर वैला व्यक्ति कभी अगर इतना ध्यान नहीं गया है कि यह अध्या को पूरा नहीं परकाता है पिर वहां से हमारे हैं में करते हैं तो तो अपने में दुक बना रहता है फिर उसी को में से पूरा करत Tianarsi कि ए लेकिन एकर यह को जाए मुझे कि मैं जो नीरा ले रहा हूं वो किसी मानेता के तहत रहा हूं मानना हमने कुछ मान लिया है उसके तहट ले रहा हूं तो मानेंगे किसके बारे में कुछ मान सकते हैं अपने बारे में कुछ मान सकते हैं और हमारा जो बाकी काईयों के साथ संब्द है उसके बारे में कुछ मान सकते हैं तो यह किलियर हो जाए कि मैं माननेता के साथ कुछ न तब जाकर यह बेस बनता है कि अब मुझे सही समझने के आशकता है और बिनाखी के आधार पर अपने भाओ विचार करें लेता हूं तो मुझे सह स्विकार होते हैं अज़AST me रता हूं संघीए सुखी रताओं यह सी मान अपने भाव विचार का में नेड़े दो यह निष्टन के नहीं रहता है तो यह निश्चेशित में रहता हूं कभी अंतरद्वन्द में रहता हूं तो इतना अगर हमको ठीक से क्लियर हो जाए तो इससे हम ये निसकस निकाल सकते हैं कि अब सही को समझना और सही के आधार पर अपने भाव विचार का निर्ले तरना यह मेरी एक आवशक्ता है यह आवशक्ता है क्योंकि मैं तरपती पूर्वग जीना चाहता हूं उसके लिए इतना ज़रूरी है अगर मानताओं से चलते रहेंगे तो यह तो बना रहेगा लेकि निर्ले कुछ और होते रहेंगे उससे जो दुख बनेगा उसको मैं आशा के रूप में दूसरों से पूरा करना चाहूंगा तो वह एक अलग तरह का जंजट है तो अगर इतनी बात स्टफ फाइप में ठीक हो जाए तो हमारी का आवशक्ता बन जाती है कि अब मुझे सही को समझना है तो जैसे एक्जामप है और सब्चति के लिए संबंद का भाव रहता है और समन में जो सह्च भाव है इश्वास का भाव सम्मां का भाव इसने ही तब वह मुझे सही का रोटे और इस वाव के साथ मैं अपने में संघीत में रहता हूं जब मैं सही समझ कि आधारप पर अपने भाव विचा कर लेता हूं जो मुझे सह स्विकार रहते हैं इससे मेरा सुख ही होना तै हो जाता है कि यदि मुझे संबंदू की सही समझ नहीं है मैंने कुछ मान लिया है तो अपने को शरीर और चैतन मिकाई के साइस्थित्यू के रूप में ना देखकर मैंने मानव के रूप में नहीं समझाए कुछ मान लिया है और दूसरे विक्ति के बारे में भी कुछ मान लिया मैंने अब मेरे भाव विचार क्या चलेंगे इन माननेताओं पर निल्वर करेंगे अब तो अगर इन भाव विचार का अधार समद्वार पर करना यह तो मुझे में अपने सम्प्रदाय या वर्ग के लिए अधार बना रहता है और मेंके साथ में कमपटेबल फिल करता हूं लेकिन जब दूसरे तरह के लोग आते तो उनके लियुए ंटि कंगरிरिआंट और जब मैं अपने रहां के पच violin कर घृणा को 刑 मेर захों इने कि निशित्ता नहीं होती है मैं यह पाता हूं कि अराम में रहंगा कि परिशान में रहूंगा मैं बस मानता वस कुछ निर्णे लेता हूं इसलिए इस बात का एक नीड बनती है कि स्वैम में सही समझ का होना जरूरी है क्योंकि समझ के अभाव में जो मैंने मान लिया है उससे जो मेरे भाव विचार चलने उससे मेरी चाहना पूरी नहीं हो पा ना कि बाहर की परिस्थिती के कारण मेरी चाहना पूरी नहीं हो पादिये मेरी चाहना पूरी नहीं हो पादिये मेरी चाहना पूरी नहीं हो पादिये क्योंकि जब मैं निवलाइन रहने जाता हूं तो उसके पीछे समझ नहों कर कोई ना कोई मानता होती है और यह मानता को अधिक से विल्य इंड नहीं किया है तो इया निशितम आंचिया है तो कभी में बूर्प लिगते हैं सब के बारे में जिन से में 기하다 इसको फैलाएंगे तो मेरासमाम सन्पूर प्रकाषि तुटि के साथ है इसलिए मुझे संपूर प्रकति संपूर अस्तितु को समझने की आवशकता है और या निर्णाय करने की आवशकता है कि मनुष और मनुष के रावा प्रकति के साथ जीने की संदर्व में कौन से भाव मुझे सहिस्विकारत इसलिए साही समझने की आवशकता बगती है तो इतने वैग्ग्राउंड के साथ यह हम लोग कर रहे हैं कि अपने साथ घटने वाली सारी घटनाओं तता दूसरे व्यक्तियों के साथ होने वाले आधान परदार में अपने भाव का मुल्यांकन करें और अपने आप से पूछे कि इस निडले का अधार क्या है तो हर पर हम निडले तो लही रहें व्यक्ति के साथ इंट्रक्शन कर रहें तो भी निडले ले रहें तो निडले तो हम लही रहें अब एक important step यह हर बाद अपने से पूछें कि भले बहले सही हुआ हो या चाही नहीं हुआ हो सही में भी अपने से पूछें कि यह निढ़े मैंने समझ के अधार बलिया । कि वह मानेता जो समझ के अभाव ने बनी ही what अनर्था निढ़े हुआ है तो भी अपने से पूछें लिया qualcosa किशें अब यह दोनों ही बात अपने से पूछना carbon बहुत ही पिंपॉइंट चीजी होगी कि अब मैं अपने निर्ड़ायों को ठीक से देख रहा हूं कि समझ के अधार पर हैं समझ के अधार तर्मिन फिर हम अपने से देखे क्या मुझे लगता है सही समझ के अधार पताय करने के अवशक्ता है अगर यह आवशक्ता के रूप में दिखने लगेगा तब हमारी जो चाहना है नियंतर सुक पुड़वक जीने की और जो हम निर्ड़ाय लेंगे उसमें सामंजस्ता होगी एक रू सब्सक्राइन हो जाएंगे तब मैं त्रफ्ति पूर्वक जीने का जो चाहना है यह पूरा हो सकता है तो इतना हमको अपने से हर बार पूछते रहना है कि मैंने जो अभी निर्ड़े लिया है व्यक्ति के बारे में प्रस्तिति को लेकर इसके पीछे आधार किया है सही समझ या कोई मानता है और जो भी आपको दिख रहा है उसको अपने अब्जर्वेशन को कहीं नोट करें नोट करने से शापने सोर बढ़ती है नोट करने से हमारा ध्यान जाएगा किन किन मानताओं को हमने सही के अर्थ में वेल्यूट कर लिया है कौन-कौन सी मानता हैं जो सही के अर्थ में जही है अगर हम उसको ठीक से नोट करेंगे तो हमारा ध्यान उस पर ज्यादर जाता है तो इतनी तो मर के साथ हम लोग स्टेफ 50 है बताएए ओंग सब और सब इंटर करें करा है तो जो फाइव कर रहे हैं तो वन टू थरी फॉर तो करी रहे हैं उन्हें सबके साथ हम लोग यह कर रहा है कि स्टेफ फाइफ तो बनताईए इसमें ऐगर किसी का कोई observation है किसी ने इसका अभ्यास किया है बहत करके वह यहां तक पहुँचे हैं कि मैंने निर्णाई लिया और उस निर्णाई को मैं देख पा रहा हूं कि यह समझ के साथ है या किसी माननता के साथ है और वो क्या माननता है उसको मैं पकड़ पा रहा हूं कि नहीं पकड़ पा रहा हूं यह एक महत्पूल बात है हमारे परिमारजन के लिए क्योंकि यहां से हमारी आवशक्ता बन रही है कि मैं सही वास्तिक्ता पर जो वास्तिक्ता हैं बनी हुए उस पर अब ध्यान दूँ नमस्तर जी पिछले दो तीन दिन से जो भी चर्चाएं चल रही हैं और जो भी असाइन्मेंट्स आ रही हैं जो भी शेरिंग्स हो रही हैं तो उसी के वो फ्लक्ष में एक सिच्वेशन जो है उसको रखना चाहता हूँ सवाल तो शायद नहीं है कोई अब्जर्वेशन जरूर चाहता हूँ कि किस तरीके से इसको देखा जाए सर कई बार ऐसा होता है कि आपको अपनी पोजीशन के हिसाब से अपनी और्गिनाइजेशन में लोगों को काम बारतना होता है चीजें देनी होती हैं इस्ट्रक्शन हमारा official relationship होता है तो उसमें कुछ लोग जरूर ऐसे होते हैं जो कभी भी अपना comfort zone जो है उसको छोड़ना नहीं चाहते हैं आप जब भी उनको कोई काम देंगे जब भी कोई situation उनके सामने आएगी कोई आप उनको official instructions पास करेंगे कि भी आपको ये चीज इस तरीके से करनी है या इस situation में आपकी ये responsibility रहेगी तो वो भड़क जाते हैं और अपना आपा खो देते हैं और कई बार वो इस हद तक चले जाते हैं कि बहुत ज़्यादा aggression में आ जाते हैं बहुत ज़्यादा hyper भी हो जाते हैं अगर कोई बंदा एक बात करे तो उसको दो बात का जवाब दिया जाए और उसको चुक करा के ही छोड़ा जाए यहां तक कि उसका caller भी पकड़ना पड़े तो कोई बात नहीं तक धीरे धीरे समय के साथ maturity के साथ यसी यह समझाई कि भी यह तो बहुत सही तरीका जो है वो society में behave करने का नहीं है और आप लोगों के साथ जुडने के साथ यह feelings और भी mature हुई इनकी और भी understanding बनी के भी यह तरीका जो है ethical नहीं है value based नहीं है तो इस situation में अब हुआ यह के मैं तो जो official काम कर रहा हूँ यह जो मेरी duty है मैं उसको लुखा रहा हूँ तो उसके अंडर ही मैं जो कुछ कर रहा हूँ उसकी limitations के अंदर ही कर रहा हूँ अपने आपकी तरफ से कुछ नहीं कर रहा हूँ जो भी मेरी designation है जो मेरा काम है जो मेरी position है उसकी जो requirement है उसी के अंडर कर रहा हूँ लेकिन उसके बावजुद भी कोई व्यक्ती जो particular है वो बहुत चादा aggression में आ गया in the presence of others तो मैंने let by gone be by gone वाली बात जो है उसके उपर ही ध्यान रखा के चलो कोई बात नहीं है तो सकता है कि इनको अच्छी नहीं लगी यह चीज़ लेकिन इनको करना ही तो है कि तो requirement की बात है कि अगर आप job में है तो आपको यह करना ही है अगर institute चाहता है organization चाहती है authorities चाहती है तो आपको यह करना ही है तो उसके उतेंदर तो आपकी choice नहीं बनती है लेकिन क्योंकि आपका comfort zone जो हो hurt हुआ है आप उसको करना नहीं चाहते है आपको यह acceptable नहीं है इस शान्त रहा इसको सारे सारी चीज़ को लेके कि कोई बात नहीं let the things cool down जब अकेले होंगे तब इनसे बात कर लेंगे कि भाई यह आपका तरीका जो है वो ठीप नहीं है तो लेकिन उन्होंने मतलब जब मैंने उनको जवाब नहीं दिया उस meeting के अंदर या उस gathering के अंदर तो च्छा आप ये सब कुछ करके तो आप चुट करकर बैठ गए और आपको बात क्यो नहीं आ रही है वापको जवाब क्यों नहीं आ रही है मेरे सवालों का तो मेरे को उसके बावजुद भी मैने यह लीएक्ट लेकि रही है है मैशन कर असमें इस तरीके की जो सीचूरेशन है उसके अंदर हम इस चीज़ को एनलाइज करें क्या इस चीज़ को देखें कि भई जो मैं कर रहा हूँ वही ठीक है कि मैंने रियक्ट नहीं किया कोई बात नहीं वो बंदा बढ़क गया अगरेशन में आ गया आईपर हो गया कोई बात नहीं लेकिन दूसरी तरफ दूसरे लोग जाएं वो ये सोच रहे हैं और बात भी कर रहे हैं कि भई सर आपने तो कोई जवाबी नहीं दिया तो मेरे लिए ये एक पैराडॉक्सिकल सिचुएशन जो है वो बनी तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपका विशार चाहता हूँ या फिर जो कुछ भी हुआ उसमें मैं जो है वो पैसे हो गया और मैंने मतलब उसको जवाब नहीं दिया सही से तो उसमें भी नेगेटिव में चला गया ये सारी एक सिचुएशन है जो पिछले दो तीन दिन में घटित हुई तो मैं चाहता था कि आप लोगों के साथ इसको शेयर किया जाए जी गोपाल से मेडिया वाज आ रही है आपको जी सर आ रही है वाज थोड़ी कम है लेकिन आ रही है चीक है I am able to listen जी जी कि अच्छी बात है कि आप बाहर की परिस्तिती या व्यक्ति जो हो रहा है वह हो रहा है आप अपने में इस बात को देख के तै कर पा रहे हैं कि अभी हमारे में क्या भावचा रखना है और इस तरह से देखेंगे तो हम बाहर से जो जुड़ के तुरन्ती द्ड़ली उससे हमारे भाल विचार्ग नित्था हो जाते थे उसका के दुख मिलता तो दुख का इंटेंस्टी बहुत बढ़ जाता था है अभी देखेंगे तो एक बात तो ही रही है कि बाहर जो व्यक्ति कर रहा है उसका अगे की बात देखेंगे अगर तो ग happening कि वी बात हो रही जो मनां भी दूसरे साथी के रहे हैं कि जवाब नहीं देगे कि मैं तो वश्वास के वहाव से चलना है संमान के बहुता है यह तक ठीक चिक होगा है रिस्पॉंस भी करना है उसको Are होने देना है उसको रिस्पॉंस भी करना है क्योंकि देखिए व्यक्ति क्या है अगर देखेंगे यह आपके सिस्टम की बात नहीं यह तो हर सिस्टम में कि सकते हैं अभी देखेंगे कि व्यक्ति अपने आप में इतना ट्रैप है अपने में बनाते हैं और कुछ भी मान के बैठ जाते हैं कि वो पहले से ही अपने में बहुत अंतर विरोध में लोग जीद हैं और उस पूरे सिस्टम में देखेंगे तो उसके अंतर विरोध को समझने का समय किसी के पास है नहीं एक तो उसके पास भी रास्ता नहीं है कि इसके अंतेहरोत को समझ के अड्रेस कर दें इसका इसको भी सिस्टम में नहीं है तो व्यक्ति इंटर्नली ना बहुत परिशान गुम रहे हैं अगर अपने में इतना हमको दिख जाएं कि मेरे लिए तो उसके लिए विश्वास के भाव का निर्णा ठीक है अब इस निर्णा के साथ उसके साथ कम्मिनिकेशन करना और उसको कमफर्ट करना अब उसमें भी अगर ध्यान से देखेंगे तो अभी क्या होता है हम जादतर समय व्यक्तियों के साथ अभी इंट्रेक्शन करते हैं जब कुछ काम होता है क्योंकि सिस्टम का डिजाइन भी वैसे ही है और कुछ हमारी माननेता भी वैसे ही है तो जब हम को काम होता है तब हम लोगों के साथ इंट्रेक्शन करते हैं तो काम को सेंटर में रखें इंट्रेक्शन स्टार्ट करते हैं तो व्यक्ति का जो संबंद से हमारा जोड़ना है भावर से हमारा जाता है और कहीं ना कहीं हम को तो सम्मान करने करें तो उसमें जो अभी मैं कह सकता हूं वह इतनी कह सकता हूं कि संबंद को हम प्रॉटी में अगर रखे चलते हैं तो जब काम नहीं भी पड़ा है तो भी हम व्यक्ति के साथ इंट्रेक्शन करते हैं और उससे वह काफी कमफट्रेक्शन यह सामने वाला व्यक्ति मुझसे संबंद को देख पाता है और मुझे समझ पाता है इसके साथ काम किसी के साथ रखते हैं तो व्यक्ति उसको स्विकारता है स्विकार रहा है अभी क्या बहुत साधी मानताओं के तहत वह हमको भी निस्विकार रहा है सिस्टम को भी निस्विकार रहा है इसलिए काम भी उसको बहुत बल्डन लगता है बोज लगता उसको कि डिफ लेग रहा है क्योंकि वीटि को नहीं स्विकार रहा है तो कम से कम व्यक्ति का व्यक्ति से इंट्रेक्शन होने लगे हमारा को वह करने लगे उसके साथ काम को अगली बार देंगे तो ज्यादा बेटर तरीके से स्विकार के कर पाएगा जैसे आप घर में देखेंगे ना जब शादी होती है बेटी की बहन की तो दो तरह के लोग काम कर रहे होते हैं एक वो तरह के काम लोग होते हैं जो संबंधी होते हैं जाचा ताओ मामा एक हम लोग बाहर से लोगों को हायर करते हैं तो आप देखेंगे जो संबंधी देख रहे हैं उस्विक्ति के साथ वो उनसे ज़्यादा काम कर देते हैं कम प्लेन में सलूशन और इंट होते हैं कोई भी समस्यादी तुर्ण सलूशन निकालते हैं आगे पैसे में इतने होगा यह तो आया है अब मैं क्या करूं वो सोच पाइंगे तो मुद्दा काम और काम के पीछे संबंद और संबंद के पीछे संबंद का भाव यह एक इंपोर्टेंट बात है तो अगर हम प्रियोर्टी पे इस बात को रखते हुए संबंद संबंद के लिए भाव और फिर काम को अगर हम लगते हैं तो मुझे लगता है कशिकार्ण की परगोलिटी बढ़ने लगते हैं अभी क डिजाइन जो है उसमें यह है हम काम पढ़ता है तब व्यक्ति को ध्यान देते हैं कि व्यक्ति हमसे कनेक्ट नहीं होता है कह रहे जो भी उसके सामने रखेंगे विश्वास के लो के साथ उसको सुनेंगे उसको कमफर्ट करेंगे फिर जो कहना से हमारा उसका जुड़ा होगा यह जो हमारा उसका इसका सुनेंगे एन उसने निए, उसको सुनेंगे नी, इसको सुनेंगे, ए सुनेंगे तो इससे हमारा जुलाव होगा, यह हमारा इसका конnexion होगा है, इससे उसको और करने दिक्त मेंगे लिए, मुझी अबिक भी एसा लग जिला है जी, जी सर जी जी शुक्रिया जी गोपाल सर थांक यू वेरी मच पर दर्रिस्पॉंस अब पूल बात है विया कि हमारा जो भी सिस्टम डिजाइन है यह वक्सेंट्रिक डिजाइन है समभन सेंट्रिक डिजाइन नहीं सर उसमें जो बात आप कर रहे हैं वो ठीक है कि वह विक्ती जो है वो पहली बात है कि संबंद को सभीकार करने ही रहा और दूसरी बात है कि वह सिस्टम ने जो कुछ उसको दिया उसको भी सभीकार नहीं कर रहा है इसलिए वो uncomfortable है, इसलिए वो react करता है, लेकिन जो मैं situation आपके साथ discuss कर रहा हूं, उसमें कुछ ऐसा नहीं है कि हम लोग जो है, हमारी interaction नहीं है, हम लोग सारा दिन इकटे ही रहते हैं, interaction भी है, sitting भी है, gossiping भी है, है सब कुछ, लेकिन उसमें जो दूसरे विक्ति का reaction आया, उस कोई तरफ उसका ध्यान नहीं जा रहा है, वो बलके हम उसको बार-बार यहीं कह रहे हैं कि कोई बात नहीं, let us cool down, आप आराम से बात करते हैं, let this meeting be dispersed, अभी दुबारा उनसे बात हुई नहीं है, क्योंकि बीच में दो-तिन दिन छुटियां ती लगातार Saturday, Sunday, और अज Monday भी off है, तो कल फिर से उनके साथ बात होगी, और definitely यह जो आपका पक्षा आया है, जो response आया है, वो भी ध्यान में रहेगा, कि भई उनके साथ dialogue जो है, उसको ज्यादा अच्छे तरीके के साथ, ज्यादा अच्छे atmosphere के अंदर किया जाए, और उनको convince करने की भी कोशिश करी लेकिन उसके लिए वो appropriate platform उस time पे नहीं बन सका, जिस time पे उसको विक्ति को response दिया जा सके, तो उसमें एक gap आ गया, अब in between हमारी भी चर्चा चल रही है, तो वो situation जो थी वो in between as it is ही खड़ी है, जबके उसके बारे में next जो बात होनी है, वो अभी कल इसके बारे में बात क पाएंगे जब working day होगा, जब हम ही कटे होंगे, तो ये मेरी जो actual real position है, वो ये वाली है, तो मेरी ये sharing है कि भई ये इस तरीके से ये सारी situation बनी, मैं आपकी बात जो है, उसको बात भी समझ रहा हूं, कि एक चीज़ तो हमने realize कर ली कि भी बाहरी जो factor जो बने थे, उसके अ action जो हम लोग कर रहे हैं पिछले 47-48 दिन से, जो process चल रहा है, जो सभी भाई बैनों के विचार आ रहे हैं, उन से हम बहुत कुछ सीखते हैं, उन observation से, तो उसका प्रभाव तो इसके मेरे अंदर भी है, कि भई इसको बड़े cool mind के साथ सुना जाए, जरूरी नहीं है कि जो अगर सामने वाला व्यक्ति एग्रेशन में आ गया तो हम भी उसके साथ उसी लेवल पे चले जाएं, उसी एग्रेशन के अंदर आएं, तो ये समझ तो बनी और उसी के कारण ये situation जो of controversy थी वो नहीं बन पाई, तो सारा dispersal हो गया, अब next जो है उसको जब चर्चा करेंगे तो उसमें ये चीज भी आएगी, कि उनको अच्छे संबंध के अंदर ही ये सारी चीज जो है, समझाने की कोशिश करें, कि भाई, इसमें अपना personal कुछ नहीं है, ये तो सारा काम जो है, वो उसी organization के साथ जुड़ा है, जिसके साथ हम सब लोग जुड़े हुए हैं, जी सर जी बाड इसे नहीं है, जी बाड याजि आपना अवे शांत हो गया होगा, अब आप आरहम से बाप करता हैंगे। था तब तो मुझे चीजें समझने में मतलब टाइम लग गया और अभी इस बैच में जब हमने एक्सराइजे स्टार्ट की तो बहुत पीसफुली मैं अपने आप को पकड़ कर अपने भाव को पकड़ कर एक एक स्टेप चल रही थी और करती जा रही थी और मुझे लग नही हैं उनसे मुझे उत्तर भी मिल जाता था लेकिन कल कुछ ऐसा हुआ घर में ही मतलब एक बहस कह लीजिए या जगड़ा या जो भी है कि एक लहर के साथ मेरा सारा जो मैंने अपने आपको सम्भाला हुआ था सब उड़ गया और मैं अपने अपना आपा हो बैठी मैंने और ओर वो वो छीज अभी भी चल रही है कल से आज तक क्योंकि मैं शायद अपने आप पर ब्लेम लेने की स्थिती में नहीं हूँ कि कोई मुझे ब्लेम करे और मुझे मालूम है कि कुछ मांगे मेरी वक्त के साथ सही नहीं है लेकिन मुझे ये भी मालूम है कि ये मेरी अपने लिए मेरे लिए ये मांगे सही है और दूसरी बात मतलब मैं अपनी फैमिली छोड़कर भी नहीं जा सकती हूँ ये भी है और मु सब निकल आई और बाद में शाम को मैंने अपने आप से जब बाते की तो मुझे लगा कि शायद जो इतने दिन से मैं कर रही थी अपने आपको सोच रही थी कि मैं समभल गई हूँ ऐसा कुछ हुआ नहीं है मतलब मैं अभी भी पहली वाली स्थिति में ही हूँ शायद और दूसरी बात इतनी उतल पतल है कि मैं खुदी नहीं जानती कि मुझे चाहिए क्या है मुझे अपना करियर चाहिए है कि मुझे अपने ही पसंद की जगा रह पे मुझे लग रहा है कि एतने दिन से जो कर रही थी कि मैं शायद कुछ भी नहीं कर रही थी ऐसी फीलिंग मुझे आ रही है और इस वक्ट मैं बहुत डिस्टरब हुँगे हैं जी देखे उसमें हैं मैं थोड़ा सा ध्यान दिला रहता हूं आपको कि कुछ भी नहीं कर रही थी है अम लोग क्या है कि ठोड़ा सा वी होता है तो हम को लगता है हम सवजदार हो गया है और थूर देख नहीं चाली तो लगता है तो हमको भ्रहमी तक समझधार हो गें तक कुछ भी कि यह कि हो एक ज्च्चति जो होते हैं कि कुछ भी नहीं हो रहा है यह बहुत खत्रनाक चीज आपकी New नहीं मैंने ऐसा तो नहीं सोचा था कि सब कुछ हो गया है लेकिन मुझे ये लग रहा था कि मैं कोशिश तो कर रही हूँ और शायद और बीच में छोटी-छोटी कई तरह की चीज़ें आती है तो मैं अपने आपको संभाल ले रही थी और कल भी पता नहीं कुछ ऐसा नहीं था लेकिन बस वो चीज़ें गलट डिरेक्शन में चली गई और फिर जो वो ब्लेम गेम शुरू हुआ तो मैं बिलकुल अपने आपको संभाल नहीं पाई मैंने पूरा रियाक्ट किया और उसके लिए मैं खुदी अपने आपको मतलब पस्ट्रत आप भी मुझे गुस्सा भी है बहुत अपने उपर भी सामने वाले मतलब मैं मुझे पता नहीं मुझे अभी क्या मूझे कुछ अच्छा प्लेसें्ली ओर देटी नहीं हो लाए कि बाहर से किसी ने कुछ कहा है मेरे अंदर कुछ ट्रिगर हो गया है और यक्षन के रूप में आ गया है जी तो मेरे में जो ट्रिगर हुआ उसका प्रभवत अभी तक बन नहीं हुआ है इसलिए अच्छा फिल हो जाएक तो मुश्किल काम है यह भी और जो हुआ है वहीं मुझे ठीक नहीं लग रहा है क्योंकि एक तरफ यह भी रहता है कि इतना रियक्षन हो गया अब पर उतनी मेनद करने पड़ेगी कि मैनद करनी पड़ेगी कि रेक्षन ही अंदर चला है जी बहिए और मैं समझ रही थी अंदर मतलब मैं ठीक हो पर ऐसा हुआ नहीं है क्योंकि कल जिस तरह से जो हुआ है उससे मुझे लग रहा है कि अभी भी अंदर बहुत कुछ दबा हुआ है और वो मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद वो अब धीरे ठीक हो रहा है पर अभी मतलब पता नहीं कैसे मुझे लग रहा है कि मैं गलत उस में थी या वाहम में थी बहुत कुछ है अंदर अभी और इसके लिए शायद मुझे